Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको एक बेबी नैपकिन बताऊंगी बनाना। ये बहुत ही इजी होती है, आप इसे बहुत आराम से बना सकते हैं। ये वाला जो साइज़ मैंने बनाया है ये New vorn baby के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, इतना बड़ा साइज़। तो आप इसे एक डेढ़ महीने तक आराम से बना सकते हैं। तो आइए हम देख लेते हैं कि हमें इसे किस तरह से बनाना है। यहाँ पर वैसे इसमें कोई ख़ास नाप की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन फिर भी मैं एक आइडिया के लिए आपको बता दूंगी कि मैंने कितना लिया हुआ है। बस Nappy बनाने के लिए आपको ध्यान रखना है कि आपको थोड़ा सा थिक कपड़ा लेना है। तो इसके चारों साइड्स मैंने नौ इंच के लिए हुए हैं। एक जैसे कि स्क्वायर का शेप होता है, बिल्कुल सेम आपको चारों साइड्स इसके बराबर से रखनी है। और दो पट्टी आपको इस तरह से ले लेनी है बांधने के लिए। तो यहाँ पर मैंने ये सेवन इंच और यहाँ से टू इंच लिया हुआ है। तो ये हमारी दो साइज़ की पट्टी हो गई और एक हमारी यहाँ पर चार इंच की पट्टी हो जाती है, जिसको मैंने टू इंच का यहाँ पर इसकी ब्रॉडनेस को लिया हुआ है। तो यहाँ पर आप आइए देख लेते हैं, पहले हम इसकी पट्टी को सिल लेते हैं। इस तरह से यहाँ पर हमें फोल्ड करना है पहले, और यहाँ से आप देखिए इधर दोनों तरफ से हम फोल्ड करेंगे। उसके बाद हमें इसको इस तरह से पलट देना है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। एक बार मैं फिर से दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं मैं किस तरह से फोल्ड कर रही हूँ। ऐसे आपको फोल्ड करना है। तो ये हमारी पट्टी फोल्ड हो गई है। ये वाला साइड हमारा बाहर की तरफ रहता है और इस पर आपको अच्छे से सिलाई लगा लेनी है। तो इसी तरह से आपको दोनों पट्टियों को रेडी कर लेना है। अब हमारी ये लूप वाली पट्टी है, इसका हमें साइड्स को नहीं मोड़ना है, बस इसको ऐसे ही मोड़ के इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो हमारी पट्टियां रेडी हो चुकी हैं। अब हम देख लेते हैं, इसको हमें उल्टी साइड को पलटना है। इस तरह से बराबर की तरह से रखिए आप इसको, ट्रायंगल के शेप में मोड़ लीजिए। और यहाँ पर जो हमने किनारा रखा था उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और यहाँ पर अच्छे से इसको थोड़ा सा बाहर निकालते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे ताकि हमारी अच्छे से मजबूती से जुड़ जाए यहाँ पर। तो ये हम आ गए सेंटर में। यहाँ पर हमें अपनी लूप वाली पट्टी को लगाना है। तो इसमें जो जुड़ा हुआ साइड है उसको हम अंदर रखेंगे इस तरह से। तो ये हमने इसको सेट कर दिया है, बिल्कुल सेंटर में आप सेट करें इसको। और यहाँ पर कॉर्नर बनाते हुए सुई को अंदर रखें, फिर इधर घुमाएं। इसको हमें सिलते जाना है यहाँ से। आधा इंच के मार्जिन से आप सिलाई करें। और यहाँ पर जब करीब एक डेढ़ इंच बचेगा तो हम यहाँ से सुई को बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर हम पूरा इसको नहीं सिलेंगे ताकि हम इसको आराम से पलट सकें। ये हमने इसको यहाँ पर सिल लिया है। यहाँ पर हम इसकी सिलाई डबल कर देंगे ताकि यहाँ पर ये अच्छे से पक्का हो जाए। तो हमने यहाँ पर इस पर सिलाई लगा दी है। एक्स्ट्रा जो रहता है उसको हमने कट कर दिया है। अब आपको इसे पलट लेना है इस तरह से, किसी भी चीज़ से आप पलट सकते हैं। तो ये इस तरह से पलट जाएगी।
अच्छे से सेट करके आपको इस, इसके ऊपर एक ऊपर की सिलाई लगानी है फिनिशिंग के लिए और मजबूती के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैं सिलाई लगा रही हूँ। बिल्कुल आप किनारे पे सिलाई लगाएं ताकि आपकी दोनों सिलाइयाँ मजबूत हो जाएं अच्छे से। अब यहाँ पर आइए, तो एक कॉर्नर यहाँ पर बनाते हुए इस पट्टी को हम इस तरह से अंदर डालेंगे और यहाँ पर इसकी सिलाई लगा देंगे। ये हमारी सिलाई हो गई है, पट्टी को भी हमने यहाँ पर पक्का कर दिया है। अब सेंटर में हम यहाँ पर दो तीन चुन डाल देंगे। इससे क्या होता है, हमारे बेबी की जो हिप होती है वहाँ पर हमारी Nappy अच्छे से रुक जाती है, उसके नीचे से नहीं खिसकती पीछे से। तो इस तरह से आपको चुन डाल देनी है और यहाँ पर आकर आप निकाल लीजिए। तो आप देखिए कितनी आसान थी ये Nappy बनाना, आप भी बनाइए। और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.